नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारे बेहदी विशेश कारिक्रम कालचक्र में और मैं हूँ आपके साथ आर्जुदूगी तो दर्शको कालचक्र में हम बात करेंगे आपके राशी फरी के बारे में कि आज का दिन आपका कैसा बीतने वाला है आचारी हिमांशु उपमन्युजी के माध्यम से जो कि इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है तो चली मिलके स्वागत करते हैं आचारी जी का राधे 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 आप सभी को राधे राधे आचारी जी सबसे पहले जान लेंगे तिती और नक्षादर के बारे में जी तिती आज के दिन 12 तिती है और सायम कालीन 13 तिती लग जाएगी तो आप सभी को धन तेरस की बहुत बहुत शुपकाम नाए आज के दिन ही धनते रस से जुड़े हुए कार या पूजन सभी को संपादित किया जाएगा आज दीनांख है 22 अक्टूबर सन 2000, 22 और दिन है सनीवार का 12 सी तिथी 4 बचकर 33 मिनट तक रहने वाली है और उसके पश्चाद 13 सी तिथी का आरंब हो जाएगा पूर वाफाल को निक्षत्र है और मैं बता दूं आज का दिन बहुत सुपह है इससे जुड़े हुए विसेस बातें जानने के लिए आप हमारा दूसरा कारिक्रम सवनातन फाइल्स देख सकते हैं जिसमें आपको आज के दिन से जुड़े हुए विसेस चीजें बताई जाएंगी बिल्कुल तो चली दर्शे को अब जान लिते हैं 12 राशियों का हाल अचारी जी सबसे पहले जानेंगे मेश, विशब और मिथुन के बारे में जी मेश रासी के जात्कों के लिए मैं जैसा की आज का दिन देख पा रहा हूँ कहीं न कहीं उनका जीवन साथी उनसे नाराज रहने वाला है और सारीजिक परिस्तितियां भी उनके पक्ष में मुझे होती हुई नहीं दिखाई दे रही हैं जीवन साथी को प्रसंड करने के लिए आज अब एक उपाय कर सकते हैं क्या? आज की दिन धनतेरे से कुछ ऐसा उपहार लाकर अपने जीवन साथी को दे दीजए जिस से उसका मन प्रसंड हो जाए अब बात कर ली जाए अगर व्रसराशी के जात्कों के बारे में इनी सलियंत्रों के कारण आज के दिन उनको सारीरिक और मानसिक समस्याएं भी उत्पन होंगी और कहीं न कहीं अगर आपने कर्ज लिया है तो वो आज के दिन आपको परिशान करने वाला है कई परकार की विपत्तियाएं मुझे आज के दिन रसराशी के जात्कों के उपर आते वही दिख रही है बात कर ली जाएकर मिथुनराशी के जात्कों के बारे में तो मिथुनराशी के जो जातक है मैं उनके लिए बता दूँ आज का दिन बहुत अच्छा है आज बहुत अच्छा क्यों है क्योंकि आज के दिन आपकी संतान के द्वारा कुछ ऐसा प्राप्त होने वाला है कुछ ऐसा कारे होने वाला है जो आपके मन को हर सो लास से भर देगा हो सकता है आपकी संतान कहीं दूर रहती है तो तेवहार में आज के दिन आपके सरनमु को प पादित कर सकते हैं आपको पूर्ण तापराप्त होगी बिलकुल दुचली इसी क्रम के अनुसार आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे करक सिंग और कन्या राशी वालों के पारे में जी करकराशी के जात्कों के लिए मैं बता दूँ दिन उनके लिए भी ठीक ही वितीत होगा बहुत अच्छा तो नहीं कि तेवहार का समय हैं आज के दिन आपके विष्टे हुए दोस्त आपसे मिल सकते हैं ऐसी परिस्तिया मुझे बनती भी दिख रही हैं पुराने दोस्त जिनका आपको बहुत वर्सों से या बहुत समय से इंतजार था वह आज के दिन आपको मिलेंगे और आपका कोई रुका हुआ कार जो मित्रों के द्वारा पूर्ण किया जा सकता है आपका कोई मित्र अगर इस परिस्तिती में है कि आपके किसी कार को पूरा कर सकता है तो आप प्रयास करें निश्यत ही आपका मित्र आपकी साहता करेगा और आपका वैकार फून हो जाएगा अब बात कर लें अगर कुछ नुकसान की तो आज के दिन धन से जुड़े हुए निर्ण है बहुत सावधानी से लें उत्साह में आकर के धन का खर्च इस प्रकार से न करें कि आपको आने वाले समय में समस्या का सामना करना पड़ जाए बात कर ली जाए अगर सिंग्रासी के जात्कों के बारे में तो सिंग्रासी के जात्कों के लिए सब अच्छा ही अच्छा है अच्छा ही अच्छा क्यों है क्यों है क्योंकि आज के दिन सिंग्रासी के जात्कों का भाग उदे होने वाला है उनका भाग उनकी हर प्रकार से सहिता करेगा वो कोई भी कारे करना चाहते हैं तो आज के दिन जरूर कर ले और विसेश कर आज के दिन अगर आप धन का निवेस कहीं करना चाहते हैं तो आपको बिना देरी किये आज के दिन धन का निवेस कर देना चाहिए अगर आप ऐसा करते हैं तो निश्ट ही आपके उस धन में बरदी हो जाएगी बात कर ली जाए अगर कन्या राशि़ के जातकों के बारे में तो कन्या राशि जातक हैं आज के दिन उनका धन दिन जो है वो धन के दिन व्वितित होने वाला है क्योंकि धन आपके पास इस मात्रा में आएगा कि उसके जाने का कश्ट आपको नहीं होना चाहिए बिल्कुल अचारी जी तुला वरिष्चिक और धनू इनके दिन में आज क्या कुछ खास होने वाला है जी तुला राशी के जात्कों के लिए मैं बता दूँँ आज का दिन बहुत ही अच्छा है बहुत ही अच्छा जिस प्रकार का बहुत अच्छा सिंग के लिए है उसी प्रकार का तुला के लिए है तुला राशी के जात्कों को आज जो चाहिए वो प्राप्त कर सकते हैं उनका भाग तो मैं नहीं कहूँगा लेकिन भोग की सभी बस्तों में उन्हें प्राप्त हो जाएंगी अर्थात परिश्रम आज के दिन उनका सफल होगा कब होगा? जब वैं करेंगे कि अगर बिना किया परिश्रम कभी भी सफल नहीं होता है कि आपने कुछ किया ही नहीं कहा, पंडी जी कुछ प्राप्त ही नहीं हुआ तो मैं पहले ही बता दूँगा राज आज के दिन आप परिश्रम नहीं करेंगे तो कुछ प्राप्त नहीं होगा कहां से व्रद्धी होगी आज के दिन आपका रोजगार बढ़ने वाला है आपका कारे बढ़ने वाला है और इसी कारण से आप अपने जीवन में आगे बढ़ने वाले हैं अब अगर बात कर ली जाए धनुराशी के जात्कों के बारे में तो धनुराशी के जो जातक हैं आज के दिन भै उनके मन में है क्यों है क्योंकि उनकी सारीरिक परिस्तितियां उनके पक्ष में मुझे नहीं नजर आती है सारी रिक परिस्तितियां बार बार ने तनाव लेकर धन राशी के जात्कों के सन्मू को पस्तित हो रही है लेकिन धन से जुड़े हैं कारियों के लिए मैं फिर कहता हूँ आपके लिए भी ये दिन बहुत स्रेसकर है बहुत अच्छा है आज के दिन कहीं भी धन का निवेज करने से पहले बहुत अविचार ना करें तो चलिए दर्शको हमने नो राशियों का हाल समझ लिया है अब अंतिम तीन राशियों की तरफ बढ़ते हैं और अचारी जी से जानेंगे मकर, खुम्ब और मीन के बारे में जी मकर, राशी के जातकों के लिए मैं जैसा की आज के दिन देख भारा रहा हूं इस्तियां अच्छी नहीं है इस्तियां अच्छी नहां होने कारण क्या है कारण यह है कि उनकी परिवारी कल है कहीं ना कहीं आज के दिन उनके परिवार में जो परिस्थियां उत्पन्न होती हुई मुझे दिखाई दे रही है वो अच्छी नहीं है उसका कारण क्या है आज के दिन कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिसकी मकर राशी के जात्कों ने कलपना भी नहीं किये तो आपको आज के दिन अधिक से अधिक सावधान रहना है ने था आप अपने कर्म और अपने जीवन के स्वेम जिम्मेदार होंगे इसकी जिम्मेदारी आपके परिवार का कोई सदस्य भी नहीं लेगा अब बात कर ली जाए अगर कुम्बराशी के जात्कों के बारे में तो कुम्बराशी के जाता काहज पता नहीं किस खयाल में खोए हुए बड़े प्रशन है उनको कारण नहीं समझ में आ रहा है जो सिर्फ उनको प्रसनता देंगे धन कितना मिलेगा मैं नहीं कहूँगा लेकिन प्रसनता आज के दिन आपको भरपूर मिलने वाली है आपके सम्मंद, आपके मित्र, आपके अपने आपका व्यापार सब और से आपको प्रसनता मिलेगी अब बात कर लिजा अगर अंतिम राशी मीन के बारे में तो मीन राशी के जात्कों का दिन भी आज बहुत अच्छा है अच्छा होने का कारण क्या है आज के दिन उनकी जो सारीरिक समस्याएं थी उनका निवारन हो जाएगा कोई अच्छा डॉक्टर उनको मिल सकता है और जो मीन राशी के जातक धन तेरस या दीपा वाली के समय पर कुछ बहुत अच्छा खरीदना चाहते हैं तो मैं बता दूँ आज के दिन निशित ही आपको सफलता प्रात्थ हो सकती है समपत्ती पाने के योग मुझे आज के दिन मीन राशी के जातकों के लिए बनते हुए दिखाई देना है तो आपको प्रयास करना है कि आज के दिन आप विलम ना करें और कुछ भी खरीदना है तो ततकाल जाकर खरीब नहीं बिल्कुल तो बारा राशीयों का हाल हम लोगों ने समझ लिया है वो वक्त आ गया है जब हम अचारे जी से जानेंगे आज का शुप और अशुप महुरत के बारे में जी आज के दिन राहु काल है प्राता काल 9 बचकर 2 मिनट से 10 बचकर 32 मिनट तक और गुली काल है 6 बचकर 33 मिनट से 7 बचकर 48 मिनट तक यह वैस समय है जब आपको कोई भी सुप कार्या या पूज नित्यादी आज के दिन का संपादित नहीं करना है और आज को जो अभजित मूरत है 11 बच कर 43 मिनट से 12 बच कर 29 मिनट के मद रहने वाला है इस समय पर आप कोई भी सुबकार्य संपादित कर सकते हैं अचारी जी वैसे तो आज धंतेरस है मैं जानना चाहूंगी धंतेरस भी है और जिन लोगों का राशी फल अच्छा नहीं है वो अपने धंतेरस को और खाज बनाने के लिए ऐसा क्या उपाए करें और अपनी राशी को और भेटर बनाने के लिए ऐसा क्या उपाए कर सकते हैं देखिए एक तो धन्तेरस है, भगवान धन्वंतरी का दिन है और उसके शाथ ही आज के दिन सनी प्रदोस भी है, ऐसी योग जीवन में बहुत कम देखने को मिलते हैं कि सनी प्रदोस हो और धन्तेरस भी हो, तो आज के दिन का जो उपाय है वो महा उपाय है, वह यह है कि आज के दिन आपको ग्यारह भिलपत्र ले करके भगवान श्यू के सामने समर्पित कर देने हैं और उसके पश्यात, भगवान विश्णू के चरणों में दूद से बनी हुई मिठाई तुलसी दल के साथ भोग लगा देनी है, आप जीवन में जो चाहते हैं वो प्राप्त आपक को मुझे दीजे इजाज़त और आप सभी को कैपिटल टीवी के और से धंतेरस की हार्दिक शुब कामने, नमस्कार